कोरोना वाइरस के ओरिजिन को लेकर एक बार फिर से दुनिया भर में बहस शुरू हो गई है अब तक दो तरह की थियोरी पर सबसे ज़ादा बात होती थी पहला ये कि वाइरस किसी जानवर से इंसानों तक पहुँचा और दूसरा ये कि वाइरस चीन के वुहान की लेप से निकला है अमेरिकी राश्टुपती जो बाइडन ने एक रिपोर्ट के बाद अपनी एजंसियों को 90 दिनों में इस सवालों का जवाब तराशने को बहा है चीन के वुहान में वुहान इस्सेट्यूट ऑफ वाइरोलोजी एक हाई सिक्यूरिटी नाम का एक रिसर्च लैब है यहाँ प्रकृती में पाए जाने वाले उन लोगों की स्टडी की जाती है जो इनसानों को घातक और नई बीमारियों से संक्रमित कर सकते है 2002 में चीन में मिले SARS-CoV-1 वाइरस ने दुनिया भर में 774 लोगों की जान ली थी उसके बाद से इस लैब में चमगादर से इंसानों में फैलने वाले वाइरस को लेकर कई स्टडी हुई इसी लैब में हुई स्टडी में तक्षिर, पश्चिम, चीन, इस्थित, चमगादर की गुफाओं में सार्थ जैसे वाइरस मिले थे यहां काम करने वाइरस के असर का पता लगाने के लिए जानवरों में लाइब वाइरस के साथ प्रयोग किया जाता है वेग्यानिकों को कठोर सेक्यूर्टी प्रोटोकॉल को पॉलोग करना होता है, जिससे घल्ती से भी वाइरस के कारण कोई अन्होनी न हो दुनिया भर के वैग्यानिकों का एक तबखा ये मानता है कि लैब के किसी करमचारी के लापरवाही के वज़ा से कोर्ना का वाइरस लैब से बाहर निकला और दुनिया में तबाही मचा रहा है इस तर्क को बल मिलने का एक प्रमुख करण ये भी है कि लैब के बेहर नजदीक हुनान सीफूड मार्केट है जहां सबसे पहले कोरोना ने तबाही मजाई दी साथी चीन सरकार दोरा लैब से वाइरस लीख होने की आशंका की जाच करने से इनकार करना लैब से संक्रमण फैलने की थोरी को बल देता है वहीं दूसरी तरफ वेग्यानिकों का एक तबका ये मानता है कि किसी लैब की जगा वाइरस के नैचुरल उत्पत्ती की आशंका ज्यादा है इसके तर्क में कहा जाता है कि इबोला और दूसरे वाइरस जानवरों से ही इंसानों में फैले इन्ही वाइरस के जिनों सीक्वेंस से ही कोरोना के फैलने के आसार सबसे ज़ादा है अमेरिका के मौजूदा राशुपती जो बाइडन ने इसे लेकर अमेरिकी जाच एजंसियों को 90 दूनों में रिपोर्ट देने को कहा है बाइडन ने कहा मार्च में उन्होंने कोरोना की उत्पत्ती को लेकर रिपोर्ट तयार करने को कहा था उन्हें ये रिपोर्ट इसी महीने में ली है इसे देखने के बाद ही उन्होंने इस जाच को कराने का फैस्टा किया है इस मुद्दे पर अमेरिकी अखबार बॉल स्ट्रील जनरल ने अमेरिकी गोपनिय रिपोर्ट के हवाले से एदावा किया है कि वुहान के लैब के कई रिसर्चर नमंबर 2019 या उससे पहले बीमार पड़े थे इन लोगों में कोरुना या सामान सर्दी जुकाम और बुखार जैसे लक्षर थे जबकि चीन में दुनिया का पहला घोशित कोरुना केस दिसंबर 2019 में आया था जबञार ये कोरे क्वर इसर्दी ज़नमर या जाद में कोशार बात है ये रिक बात है कि वायरस चीन के दुनिया कोशार फूरिफ बनाने कालो और दूस्सा ये कि वायरस चीन के वहान की लैब से निकदाए कर दो